कांग्रेस पार्टी के ना घुटने टिकवाए। कोसली से टिकट दे रहे हो उन्हीं के चाचा को, एक तरफ से आप अटेली को टिकट दे रहे हो उनके भतीजा को। ये इन्होंने 26 साल अपने राजनीतिक करियर के कांग्रेस पार्टी को दिए हैं। पानी पिलाने से लेके हुक्का भरने तक, गाड़ियां धोने तक करके छोटे से छोटा काम भी किया मैंने। अरविंद मोहनपुर कह रहा है मैंने एक सौ सैंतीस बार बुलाई है और मेरे हाथ में लिस्ट है। ये भूमिका बनाना मेरे को पसंद नहीं है। साफ सुथरी बात करो, तर्कसंगत बात करो, पॉइंट टू पॉइंट करो। वोट अनीता यादव को नहीं पड़ेगा, वोट पड़ेगा उस लीडर को। ये कैंडिडेट का चुनाव बन गया अब यहाँ पे। सम्राट यादव पे कोई भी आप क्लेम लगा सकते हो, दस एक जगह पे। वोट की आप वैल्यू समझिए, वोट क्या है।
अ, सर, haryana update में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद
जी। आप पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं, महसूस कर रहे हैं?
हरियाणा विधानसभा में आज ये लोकतंत्र एक ऐसा पर्व है आज का, जैसे हमारे दिवाली मनाई जाती है, होली मनाई जाती है, इलेक्शन ये एक ऐसा लोकतंत्र का पर्व है कि हर एक आदमी बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लेने की अपनी तरफ से प्रयास करता है। हर गांव के अंदर कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको राजनीति में बहुत रुचि होती है, तो ये उनके लिए दिवाली और दिवाली और होली से ये कम पर्व नहीं है।
जेजेपी है उसको युवाओं की पार्टी कही जाती है और आप भी युवा हैं, तो इसके बारे में क्या कहेंगे?
मैं यहाँ पे आपके सामने बैठा हूँ, ये सबसे बड़ा उदाहरण है। सबसे पहली बात तो मेरी उम्र इकतीस साल है, उन्नीस सौ सतासी में मेरा जन्म हुआ है, ग्यारह, ग्यारह अक्टूबर को। तो हमारे युवा सांसद भाई दुष्यंत सिंह चौटाला हिसार से लोकसभा में सबसे कम उम्र के सांसद चुन के गए थे। भाई दिग्विजय सिंह चौटाला जी, डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी के नेतृत्व में दोनों उनके बेटे हैं। तो ऑटोमेटिकली ये एक संदेश देता है कि ये युवाओं की पार्टी है, ग्यारह महीने पुरानी पार्टी है, नई नीतियों पर चलने वाली पार्टी है। आज के दिन युवा का ही हर जगह रोल है। आप कोई भी फील्ड उठा के देख लीजिए, आज के दिन साठ परसेंट हमारी पॉपुलेशन है जो कंट्री की एक सौ सैंतीस करोड़ में से, वो युवा है। और घर के अंदर तो मोटरसाइकिल से लेने से भैंस खरीदने तक भी युवाओं का ही ज़्यादा रोल है। सारा सारा मैं तो कहना चाहूँगा कि जो मैं अभी यूथ की अपनी टीम देख रहा हूँ, जेजेपी पार्टी की, जननायक जनता पार्टी की, मेरे तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है युवाओं का जोश देख के। मतलब एक आवाज़ के ऊपर ही इतना बढ़िया प्रोत्साहन मिला है मेरे को कि मेरे को इतना अंदाज़ा नहीं था।
अ, रोज़ाना कई कई घंटे, अ, काम करना पड़ता है, फील्ड में रहना पड़ता है, इसके बारे में कैसा क्या लगता है और क्या कहोगे?
मैं इसे काम नहीं कहूँगा। सबसे पहली बात तो काम ये उन लोगों के लिए है जिनको ये काम पसंद ना हो। मेरी मदर श्रीमती अनीता यादव जी, इन्होंने छब्बीस साल अपने राजनीतिक करियर के कांग्रेस पार्टी को दिए हैं। जब मेरी उम्र, मैं फिफ्थ सिक्स क्लास में था हार्डली, तो स्कूल से जब भी हॉस्टल से आता था, हॉस्टल की पढ़ाई करी है मैंने फिफ्थ क्लास के बाद से लेके ग्रेजुएशन तक, पोस्ट ग्रेजुएशन तक। तो जब मैं छोटा था, मेरे पिताजी मेरे को बोलते थे उठा के कि तू जा नीचे जाके पानी पिला के आ सबको, बैठ अखबार दे, हुक्के के अंदर हुक्का चला के आ, आँच बाढ़ के आ। तो मैंने तो ये अब से नहीं देख रहा हूँ, मैं ये सिक्स क्लास से था, डीएवी स्कूल में कोसली पढ़ता था मैं तब तब से स्टार्ट किया है और तभी से चल रहा है सारा काम, पानी पिलाने से लेके हुक्का भरने तक, गाड़ियाँ धोने तक, करके छोटे से छोटा काम भी किया मैंने। तो ये ऐसा कुछ नहीं है कि चुनावी इसमें ये है, ये हमारा काम है। हम जैसे बनिए का बच्चे को पता होता है और इंजीनियर के बच्चे को पता होता है पढ़ाई कैसी सी करनी है और कहाँ जाना है, कैसे जाना है। तो सेम उसी तर्ज पे मेरे को इनडायरेक्टली डायरेक्टली मेरे को एजुकेशन भी मिली है और ये ज्ञान भी है कि घर में क्या चल रहा है, कैसे पंचायत चलती है, कैसे लंबरदार साहब चलते हैं, कैसे पंचायत सेक्रेटरी काम करते हैं, बीडीओ साहब काम करते हैं। तो काम का तो पता ही नहीं चलता है क्या टाइम हो गया। अब सुबह चार बजे के उठे हुए हैं। अभी मैं तो कह रहा हूँ इक्कीस तारीख को चुनाव है, आप इसे चलने दीजिए अगले महीने तक, कोई जोश की कमी नहीं है, तो थकावट नाम का तो कोई चीज़ ही नहीं है।
काफ़ी एंजॉय कर रहे हो पहले चुनाव।
एंजॉय कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये लंबा चले। मैं अपने मदर के साथ पहले मैं मैनेजमेंट का काम करता था, सारा सारा संभालना बिहाइंड द कर्टन. उन्होंने चार चुनाव लड़े हैं, जिला पार्षद का छियानवे में चुनाव लड़ा था और वो वाइस चेयरमैन रेवाड़ी के बन के आए थे। उसके बाद उन्होंने तीन चुनाव लगातार कांग्रेस के नेतृत्व में जीते, कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में, सोनिया गांधी जी के नेतृत्व में। दो हज़ार से दो हज़ार चौदह तक वो विधायक रहे। फिर दो हज़ार और दो हज़ार दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार नौ में उनको हरियाणा महिला कांग्रेस का नेतृत्व मिला, जिसके अंडर उन्होंने तैंतीस परसेंट महिलाओं के आरक्षण बिल के अंदर सात लेडीज़ को टिकट दिलाई कांग्रेस पार्टी में सोनिया गांधी जी के थ्रू। तो ये तो एक बहुत लंबा सफ़र है जो मैंने देखा। मैंने हॉस्टल लाइफ जी है, जब भी घर आया हूँ तो मेरे को पता था कि क्या चल रहा है, कैसे चेक होता है, इलेक्शन का सारा बैकग्राउंड का काम कैसे करना है, मटेरियल कहाँ से आएगा, कौन लाएगा, कौन सी टीम क्या काम करेगी। पोस्टर आजकल तो ठेके पे दे दो आप लगाने के लिए, पुराने टाइमों में मैंने पोस्टर भी चिपकाए हैं वाइपर से ले लेके ले ही से, जो हम वाइपर से चिपकाते थे दीवारों के ऊपर पोस्टर, पहले होर्डिंग का चलन नहीं था, और लड़ियाँ लगानी रात को, चूना घेरना, कल सीएम साहब ने आना है, एमपी साहब ने आना है रात को। तो जो हमारी टीम होती थी ग्राउंड वाली, उनके साथ काम करना पूरी पूरी रात शौक़ रहता था कि गाड़ी में सोना है, जीपों के अंदर पड़े रहना है। तो मैंने तो वो वाले दिन भी देखे हैं और आज का दिन भी देख रहा हूँ कि मेरे को ये मौका मिला है। भाई दुष्यंत सिंह चौटाला जी ने मेरे को ये मौका दिया कि आप आओ, पार्टी को सर्व करो, युवाओं को आगे बढ़ाओ, अटेली जनता के, अटेली विधानसभा की जनता को।
यानी कि आपने एक कैंडिडेट के बेटे की बजाय मतलब एक आम वर्कर की तरह काम किया है पार्टी।
अभी चंद दिनों पहले तक मैं बिल्कुल एक मैनेजमेंट का ही एक सिपाही था, जिसमें कि आज के दिन मीडिया है, आपसे मैं रूबरू हो रहा हूँ। मैं अब ये बात जो मेरे मन की बात है, मैं सिर्फ कमरे में बैठे चार आदमियों तक पहुँचा सकता हूँ, बट आपके चैनल के ज़रिए अनगिनत लोगों तक ये बात जाएगी कि इसका क्या विचार है, क्या इसका दिमाग काम कर रहा है कैंडिडेट का, ये क्या इसकी सोचने की नज़रिया है। तो जो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल हमारा जो ये अभी स्टाइल है काम करने का, मैनेजमेंट का, जो अभी थोड़ा, सॉरी मैं पहले अब बात कर रहा था मैनेजमेंट की, पॉइंट से भटक गया। तो मैंने anita yadav जी के जितने भी चुनाव लड़े हैं इन्होंने, बैकग्राउंड में मीडिया से लेके आपके प्रिंट मीडिया से लेके और ग्राउंड पे वर्कर टीम कौन सी साथ जाएगी, एडवांस टीम कैसे चलेगी, मुनादी की गाड़ियाँ कहाँ चलेगी, कौन ड्राइवर होंगे, कौन उसमें ड्यूटी लगेगी। बेसिक एक चुनाव ऊपर वाले तौर से लड़ा जाता है, जहाँ दिल्ली से आप टिकट लेके आते हो और आपके नेशनल लेवल के मुद्दे होते हैं। एक है बिल्कुल ऐसा ग्राउंड का काम जो आपको दिखता ही नहीं है कि कर कौन रहा है, ये ये दस गाड़ियाँ ऐसे चल रही है, इतने लोग साथ आ रहे हैं, ये इनको मैनेज कैसे किया जा रहा है कि कौन कहाँ जाएगा, कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, कल गांव के क्या प्रोग्राम है, कितनी देर किस गांव में लगानी है, एससी चौपाल पे जाना है, जनरल चौपाल पे जाना है, कितना टाइम कहाँ कहाँ देना है। तो ये मैनेजमेंट का एक हिस्सा है जो कि हिडन है, जिसका कि एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल मैं देना चाहूँगा जेजेपी पार्टी को। जो युवा टीम है हमारी, देखते ही जोश बनता है, देखते ही जोश बनता है। उन्हाने की हमारी एक टीम है, देखते ही जोश बनता है, उनसे बात करने में ही रोंगटे खड़े होते हैं। उनका नज़रिया ऐसे नहीं लग रहा है कहीं पे भी कि मैं चुनाव लड़ रहा हूँ, उनको ये है कि वही सम्राट है, वही चुनाव लड़ रहे हैं, तो कॉन्फिडेंस ही अलग है उनसे मिलने में, बात करने में। वो ऐसे काम कर रहे हैं जैसे वो अपने खुद के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, बिना किसी लाग लपेट के।
क्वालिफिकेशन की बात करना चाहूँगा मैं, आपसे पूछना चाहूँगा क्या रही?
हाँ जी, क्वालिफिकेशन मैंने छोटे होने से लेके मैं आगे तक बताऊंगा। आ, मेरी फर्स्ट क्लास से लेके फिफ्थ क्लास तक मैं कोस्टली डीएवी स्कूल के अंदर पढ़ा हूँ। कोस्टली यहाँ से तीस किलोमीटर दूर है, हम अभी कनीना में बैठे हैं। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट से फिफ्थ तक पढ़ा। सिक्स क्लास से लेके टेंथ क्लास तक मैं आरसी ग्रीनफील्ड स्कूल गंगायचा जाट रेवाड़ी झज्जर रोड के ऊपर है, ये हॉस्टल स्कूल था। छठी से दसवीं तक मैं उसमें हॉस्टल में रहा। उसके बाद ग्यारहवीं बारहवीं चंडीगढ़ डीएवी स्कूल से करी आर्ट्स के अंदर। ग्यारहवीं क्लास में फर्स्ट आया, bachelor in arts streams first आया था उसमें। और ट्वेल्थ क्लास में मेरी फ़र्स्ट पोजीशन नहीं थी और बट अच्छा स्कोर था। और उसके बाद ग्रेजुएशन करी मैंने bachelor in public administration honours DAV college Chandigarh sector दस से। फिर उसके बाद uh, मैंने एमए करी public administ political science, masters in political science from DAV college sector ten only. फिर उसके बाद मैंने एलएलबी किया uh, मानव भारती यूनिवर्सिटी सोलन से, तीन साल की रेगुलर। और उसके बाद मैंने बीच में एमएससी इन मैनेजमेंट भी किया ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी से जाके, जिसमें कि एक टोटल डिफरेंट स्टाइल था पढ़ाई का कि मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, क्या सीखने के उसमें गुर हैं, बिजनेस एथिक्स क्या है, फाइनेंस एंड मैनेजमेंट क्या है, how do they go interlinked. So पढ़ाई के अंदर ऐसा रहा है कि अभी मेरी bar court bar court Punjab and Haryana bar court का मेरे को लाइसेंस अभी मार्च में, हाँ मार्च के अंदर मेरे को मिला है। सो मैं अभी चुनाव तो अभी हम इस फील्ड में कूद गए हैं तो ट्वेंटी फोर आवर काम करने का जगह है, जिसमें कि राजनीति एक ऐसी चीज़ है जो कि एक सेवा भाव है, इसमें कोई टाइम नहीं है कि सुबह नौ से पाँच आपने ऑफिस में जाना है, चौबीस घंटे आप इसमें अवेलेबल हो। प्लस लीगल साइड से मेरे को थोड़ा सा ये फ़ायदा मिलेगा कि थाना कचहरी तहसील में एस एच ओ साहब से कैसे बात करनी है, डी सी साहब से कैसे टैकल करना है, तो एक लीगल साइड से आपको ये टेक्निकल एज आ जाती है कि आप how do you have to deal with the the technical stuff related to legalities.
मैं जानना चाहूँगा कि अनीता यादव जी कांग्रेस की बहुत बड़ी लीडर रही हैं और अब उनको टिकट भी नहीं मिला, इसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, ये तो ये एक ऐसा सवाल है जिस पे मैं आपके तीस मिनट भी ले सकता हूँ और इसको मैं तीस सेकंड में भी रैप अप कर सकता हूँ। तो कांग्रेस पार्टी है, नेशनल पार्टी है, बहुत बड़ी पार्टी है, इन्होंने ही हमारे को पॉलिटिकल जन्म दिया है, राजनीतिक हमारा जीवन सारा इन्हीं से चला है, मैंने अपना होश हवास सब इसी पार्टी के अंदर संभाला है। तो जो इनका ये डिसीजन क्या, ये साफ साफ ये दर्शाता है कि जो ग्राउंड के ऊपर ज़मीनी हकीकत है उस चीज़ से कितना ये रूबरू है कि ग्राउंड पे कौन कैंडिडेट काम कर रहा है, किस कैंडिडेट का वजूद है, किस कैंडिडेट ने अपना सारा जीवन आप एक की एक पार्टी में लगा दिया है। छब्बीस साल का जीवन का टाइम, छब्बीस साल में मैं देखिए एक आधी उम्र का आदमी हो जाऊंगा, पचास पचपन साल का, तो उसके बाद मेरा कोई करियर बचता नहीं है। इस उम्र से उन्होंने स्टार्ट किया। मेरे मदर कंवाली गांव से हैं, तो बिल्कुल ग्रामीण परिवेश से वो आए थे और हंड्रेड परसेंट उन्होंने अपना जो ये छब्बीस साल दिए, मैंने उनको जब छोटे होता था, जब मैं वो एम्बेसडर गाड़ी के अंदर अपना टिफ़िन बांध के लेके जाते थे, कहीं पे गांव में, कहीं पे भी पेड़ के नीचे अपने, कहीं पे भी, कहीं भी अपने किसी वर्कर सपोर्टर के घर सोते थे, आराम फरमाते थे और रात को दस साढ़े दस बजे से पहले नहीं आते थे। सेम तर्ज पे मेरे पिताजी ने ग्राउंड लेवल पे as a worker, as a supporter behind the curtain जैसे मैं काम करता हूँ, उन्होंने सारी बागडोर संभाली। इन सारी चीज़ों से हाई कमांड अवगत ही नहीं है कि चल क्या रहा है, ग्राउंड लेवल पे कौन क्या काम कर रहा है, किसने कितनी एनर्जी लगाई है। और ये बिना सोचे समझे चार बार के जो चुनावी संग्राम जीत के जो कैंडिडेट आया है, उस कैंडिडेट का टिकट काट दिया उस व्यक्ति के लिए जो एक पंचायत का चुनाव भी नहीं लड़ा है, पंच भी नहीं बना है, कोई पार्टी की कोई ऐसी पोजीशन नहीं रही उनके पास जिसके लिए वो बोल सके कि मेरे बायोडाटा में ये है, एक सोशल बायोडाटा जो मेरा और आपका और किसी का भी एक जनरल बंदे का होगा, उस कैंडिडेट को एक टिकट मिला है वर्सेस थ्री टाइम्स जो एक विधायक बनी हुई है लगातार without any lose, without any loss, तो और जिला पार्षद की चेयरमैन रही है जो सबसे पहला चुनाव था, उनका टिकट काट के अगर ये टिकट दिया जा रहा है तो इस साफ साफ ये दर्शाता है कि ग्राउंड लेवल पे जब ये नाम पे उंगली चल रही होगी कि इनको काटो और इनको दो, उस टाइम कुछ नहीं सोचा गया।
बिल्कुल आंख बंद करके कह दिया अच्छा किसने बोला, बेटा जी ने बोला है तो ये नाम डाल दो जी। ये ये देख लीजिए आप कैसे चल रहा है। और ये पार्टी का भविष्य क्या है ये बताइए आप। अटेली के अंदर अनीता यादव को कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, ये और ज़्यादा बड़े नेता उभर के आए हैं। और लोगों ने बोला उसके बाद कि बहन जी टिकट ये देने वाले थोड़ी ना है, टिकट हम ही तो देंगे, हमारे से ही तो ये कांग्रेस होगी। आज के बाद कभी भी यहाँ पे इस क्षेत्र के अंदर कांग्रेस पार्टी का कम से कम कम से कम नहीं तो पैंतीस चालीस परसेंट वोट शेयर इन्होंने ख़त्म कर दिया है। सिर्फ और सिर्फ इसलिए जब ये ऐसा मैसेज दे रहे हैं कि जो इनके पार्टी के सच्चे कार्यकर्ता हैं और सच्चे कर्मठ सिपाही हैं वो काम कर रहे थे और उनकी ऐसी अनदेखी कर दी कि इन्होंने तो एकदम पल्ला झड़क दिया। और मैं अपने जेजेपी पार्टी और डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी का धन्यवाद देना चाहूँगा। क्यों? ये अभी से नहीं, ये पुराने टाइम से कुलीग रहे हैं श्रीमती अनीता यादव जी और डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी। तो इन्होंने मान सम्मान को जो ठेस लगा है वो चीज़ इन्होंने समझी, अजय सिंह चौटाला जी ने समझी कि कि ये लेडी किस टाइप की इनका राजनीति करने का स्टाइल है और किस टाइप की इनकी पॉलिसीज़ हैं, किस टाइप की ये बेबाक औरत हैं कि मुंह पे बोलती हैं जो बात है, कोई लाग लपेट नहीं है। शुगर कोटिंग बहुत आसान चीज़ है, मीठी मीठी बात करना, साफ़ सुथरी कोई बात करे उसमें दम लगता है, उसमें जोर भी पड़ता है। तो इन्होंने साफ एकदम मम्मी का प्रपोजल गया इनके पास, माता जी का, कि ऐसे ऐसे मेरे साथ ये बनी है। उन्होंने कहा आपका खुले हाथों के साथ स्वागत है, आप आइए और पूरा पूरा मान सम्मान मिलेगा जो आपने 26 साल आप अपने परिवार को दिया। अगर आपकी वहाँ इतना आपके साथ ये हुआ है, भेदभाव हुआ है वर्सेस मैंने आपको बताया किस कैंडिडेट का क्या क्वालिफिकेशन है और उनको क्या किस हिसाब से क्या टिकट दिया गया और उनकी सोशल रेपुटेशन अगर आप देखेंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा। किसी भी युवा भाई से जाके पूछिए क्या नेचर है और कैसी उनकी स्टाइल है काम करने की, भगवान ही जाने आगे कांग्रेस का क्या होने वाला है। पर अंदर से बहुत दुख हुआ और अंदर से खुशी बड़ी मिली। इस तभी की तभी अगले ही दिन तीन दिन खाना नहीं खाया गया, नींद नहीं आई।
मैं जानना चाहता था कि मम्मी का, आपकी मदर का क्या रिएक्शन रहा था फर्स्ट टाइम जब पता लगा इस बात।
उनको पता नहीं लगा कैसे भी, हमें आखिरी मिनट तक ये बोला गया कि आप अपने क्षेत्र में जाके काम कीजिए मैडम। हर कोई आदमी दिल्ली के अंदर इनको बधाई दे रहा था। ये दो दिन के लिए दिल्ली गए, जहाँ पे कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के आवास पे और एआईसीसी ऑफिस दो जगह थी जहाँ पे सारी राजनीतिक अवगत सारी गतिविधियाँ चल रही थी। वहाँ पे जब ये जाते थे तो इनको उनके ड्राइवर से लेके और हरियाणा पूरे प्रदेश से जो लोग टिकटार्थी आए हुए थे वो बधाई दे रहे थे कि आप यहाँ घूम क्यों रहे हैं मैडम, आपका यहाँ रहना बनता ही नहीं है, आप जाइए क्षेत्र में काम कीजिए। तो इस हिसाब से जो हमारी बड़ी लीडरशिप है, जो हमारे पार्टी कांग्रेस पार्टी के ये थे जो सीनियर लीडर्स थे, उन्होंने बोला कि आपकी टिकट पक्की है, आप जाइए और टोटल टाइम वेस्ट है। इस हिसाब से अनीता यादव जी वापस आ गए। पड़तल गांव में था मैं और माता जी भी थे, एक हाजिरी में बैठे थे एक भाई के एक्सपायर होने के बाद चौथे दिन पे। वहाँ पे फ़ोन आया एक कि ऐसे ऐसे टिकट के अंदर दिक्कत आएगी। एक हमारे घनिष्ठ बंदे थे उनका, उनको इंटरनल रिपोर्ट थी, आप आ जाइए। और वहाँ से हम दो घंटे के अंदर दिल्ली पहुँच गए। पहुँचने के बाद पता चला, पैरवी करी तो वहाँ पे तो यही हो रहा है डाउट कि ऐसे ऐसे जिस हिसाब से जो कैंडिडेट को टिकट दिया गया इनका नाम चल रहा है। पूरा हमने होमवर्क किया ऊपर से नीचे तक, तो जितने भी पार्टी के सीनियर लीडर्स थे उनको बात रखी अपनी अपनी कि हम ऐसे ऐसे ये हैं, आप भाई भतीजावाद को बढ़ावा दे रहे हो, एक तरफ से आप कोसली से टिकट दे रहे हो उन्हीं के चाचा को, एक तरफ से आप अटेली को टिकट दे रहे हो उनके भतीजा को, ये कर क्या रहे हो आप, चाचा भतीजा कर क्या रहे हो आप, इधर से इनको इधर से इनको। तो उस बेसिस पे ये पता चला कि नहीं बिल्कुल ठीक हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और शाम तक वापस पैनल में नाम आ गया और बिल्कुल वापस बधाई भी आ गई है आईसीसी से कि आपका बिल्कुल नाम पक्का है। साढ़े बारह बजे जब टिकट का फाइनल एक जो मीटिंग बैठी थी और सोनिया गांधी जी के पास जब लिस्ट गई थी, तब उस लिस्ट में उन्होंने सीधा सीधा जाके ये किया, ये नाम क्या है, अटेली अड़सठ, इसको हटाओ इसको डालो। अगर वो एक परसेंट भी, मैं कह रहा हूँ एक परसेंट, निन्यानवे परसेंट नहीं, एक परसेंट भी वो ये देख लेते कि ये लेडी का जिसके पे मैं हाथ पे नाम पे यूँ कलम चला रहे हैं वो, कि ये कौन है, और इनका बायोडाटा एक बार मंगा लेते अपने ऑफिस से कि इनका बायोडाटा ला के देना चाहिए कौन है, मैं गारंटी देता हूँ कि ये ऐसे वो कर ही नहीं सकते थे हरकत, कि उनको दिखता तो सही छब्बीस साल क्या होते हैं जीवन के, और उठा के एक ऐसे कैंडिडेट को आगे ले आना जो जिनका कोई वजूद नहीं, कोई बात नहीं, कोई चीज़ नहीं। तीन बार पहले लगातार चुनाव हार चुके हैं उनके घर वाले, और वो उठा के कह रहे हैं अभी आज अखबार के अंदर वो आ रहा है अगर मैं अटेली से हार गया तो मैं आगे चुनाव नहीं लड़ूंगा। इनकी तो पहले ही हार हो चुकी है। आप उनके दैनिक भास्कर में आज का बयान पढ़िए, उसमें ये लिख रहे हैं कि मैं आगे चुनाव नहीं लड़ूंगा, तो उनकी हार तो मैं पहले ही मान रहा हूँ और लोगों को उन्होंने आगाह कर दिया है कि मैं नहीं आऊँगा आगे। तो मम्मी का तो उनका माता जी का ये रिएक्शन था, वो गाड़ी में सो रहे थे अगली सीट पे लंबी करके। साढ़े बारह बजे हम शैलजा जी के घर पे गए, मैं था, मेरे साथी थे और हमारे राजकुमार जी थे युवा अध्यक्ष, हम सारे अंदर गए। जब लिस्ट आउट हुई, जो फ़ोन के ऊपर आउट हुई, वहाँ जाके हम कॉन्फिडेंस में थे, हम तो पहले आइसक्रीम वगैरह खा के बैठे थे। जैसे ही देखा तो वहाँ से लेके अटेली आने तक किसी ने बात ही नहीं करी किसी से। जैसे ही लिस्ट में नाम देखा नहीं है, मात्र तीन सेकंड लगी गाड़ी में सेल्फ मारने में, घर तक आने में। और उस दिन से लेके जब तक अजय सिंह चौटाला जी का फ़ोन नहीं आया, दुष्यंत भाई का फ़ोन नहीं आया, उनसे बात नहीं हुई, संपर्क नहीं हुआ, तब तक खाना नहीं खाया था किसी ने। ये नहीं था कि कोई खाना चल ही नहीं रहा था, एक खाना बॉडी मांगती है कि खाओ, खाना सामने रखा है, नहीं हिम्मत हो रही थी खाने की। चार चार दिन तक रामनिवास जैसे, शशि जैसे हमारे कार्यकर्ता हैं, पवन भैया जैसे कार्यकर्ता हैं, मैं क्या बताऊं आपको उनकी क्या हालत थी। वो कोई यूं नहीं थे कि इसलिए दुखी हैं कि टिकट कट गया, उनको पूरे क्षेत्र को आघात लगा है। आप किसी आदमी से जाके एक न्यूट्रल ओपिनियन ले लीजिए कि कांग्रेस का जो टिकट कटा उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, आपको इतनी हकीकत की चपेट पड़ेगी कि कांग्रेस पार्टी को जब रियलाइज़ होएगा, और अभी रिजल्ट आने दीजिए आप, कांग्रेस पार्टी के ना घुटने टिकवाए और ना जो काडर है जिन्होंने टिकट काटी, और जब उस टाइम वो साइलेंट रहे, साइलेंट रहे हैं, बहुत से नेता हमारे साइलेंट रहे कि ये कट रही है कटने दो, कोई दिक्कत नहीं है कटने दो। उनका मैं चेहरा देखना चाहता हूँ इस रिजल्ट के बाद कि क्या बनेगा। मेरे को इतना कॉन्फिडेंस है। और जो इनका कांग्रेस का कैंडिडेट है उसका रिजल्ट देखेगा और आप जेजेपी के कैंडिडेट का रिजल्ट देखेगा, उस दिन पता चलेगा कि ग्राउंड वर्क क्या होता है और ग्राउंड वर्क की कीमत क्या है और उसकी वैल्यू क्या है। ग्राउंड वर्क ऐसे नहीं है कि ऊपर से कोई भी पैराशूट से कूदा और आ जाएगा। आज के दिन जो हम कैंडिडेट है हमारा ग्राउंड पे काम किया हुआ है। एक गांव के अंदर कोई वर्कर है हमारा, वो वर्कर यूं दुखी है कि आज तक मैंने बहन जी को अगर कोई भी एक छोटी सी बात बताई है कि आ जाओ, उनके कहने के ऊपर अरविंद मोहनपुर कह रहा है मैंने एक सौ सैंतीस बार बुलाई है और मेरे हाथ में लिस्ट है, मेरे हाथ में ये पर्ची है कि मैंने इतनी बार यहाँ यहाँ बताया कि बहन जी यहाँ एक प्रोग्राम है, बहन जी यहाँ एक प्रोग्राम है, यहाँ एक एक्सपायर हो गया, यहाँ कुआ पूजन है, यहाँ छठी है, यहाँ रोट है, यहाँ ऐसे ये प्रोग्राम है, आप आओ, या गांव का कोई लोकल मुद्दा है आओ। वो आई हैं, वो इसलिए आज अपनी सरकारी नौकरी छोड़ के पैदल पैदल भाग रहा है, मेरे से पहले आगे पहुंचता है वो भाई। क्यों क्यों कहते हैं मेरे को मेरा सम्मान मिला है, जहाँ जहाँ मैंने मैडम जी को बुलाया है वहाँ आई हैं वो, तो इसलिए उनका वो जोश है। तो मेरे साथ जो युवा कांग्रेस के इतने पदाधिकारी आए हैं, राजकुमार भाई है, युवा अध्यक्ष थे अटेली के विधानसभा के, उनकी सारी टीम मेरे साथ में, उन्होंने इस्तीफा दिया आज। तो मेरे को तो कुछ समझ में ही नहीं आता है कि इनके क्या, इनका ये आगे ख़त्म होएगी पार्टी एक दिन। इन्होंने ठेका ठा लिया कि जब तक अपने आप को ख़त्म नहीं करेंगे ना तब तक ये बैठेंगे नहीं। जिस हिसाब से इनकी नीतियाँ चल रही हैं, आप देखिए तो सही क्या हाल है, और रिजल्ट बताएगा कि अभी क्या आएगा।
तो आपकी मदर इतनी बार चुनाव लड़ चुकी हैं और जीत भी चुकी हैं, अब उन्होंने आपको मैदान में उतारने का फैसला क्यों लिया, खुद खुद क्यों नहीं आई?
बिल्कुल, इसका जवाब मैं ये नहीं है कि अनीता यादव जी क्यों नहीं आई। दुष्यंत सिंह चौटाला जी से उनका ये प्रपोजल था कि युवा टिकट चाहिए उनको, यूथ चाहिए। तो ऑप्शन तो अनीता यादव जी का भी था, बट उन्होंने युवा को प्रेफरेंस रखनी थी, ये उनकी कंडीशन थी एक। तो उस कंडीशन के अंदर एक युवा चेहरा चाहिए था जिसका ग्राउंड हो, बेस हो। मैं एक ऐसा चेहरा हूँ जो मेरे को कोई नहीं जानता यहाँ पे अटेली के अंदर पब्लिक में, पर जो कोर टीम है जो मैनेजमेंट करती है और जो गांव के हर गांव का एक मेन कार्डर होता है एक, जिसमें सात या आठ मेन बंदे होते हैं, उनसे वो मेरे से ही सारी बात करते हैं। चंडीगढ़ के अंदर जब जीते हुए थे दो हज़ार नौ से चौदह तक, गांव की गली में, पंचायत में कौन सी अकाउंट में कितना पैसा डलेगा, कैसे डलेगा। जब अपना सरकारी कॉलेज हुआ है पितामह कान्हा कॉलेज पी के एस डी कनीना, इसके लिए सारी पैरवी मैंने करी है। सारा जो यहाँ का स्टाफ था इनको उठा उठा के मैं एजुकेशन जो डायरेक्टर साहब थे, बोर्ड था, उसके अंदर घूमता था पूरे दिन। गलियों के विकास के लिए कैसा पैसा आएगा, कितने करम की गली है, पंचायत सेक्रेटरी का उसमें क्या रोल होगा, अपने बीडीओ साहब, जेई साहब, एक्शन साहब, तो इनका सारा रोल कैसे कैसे क्या करना है, चंडीगढ़ के सेक्रेटेरिएट में ऑफिस से कैसे क्या यहाँ सिस्टम बैठाना है, ये सारा मेरा ही काम था। तो जितना मैं आज के दिन हमारे भाजपा के कैंडिडेट हैं और जो हमारे कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, ये मैं गारंटी देता हूँ इनसे ज़्यादा काम चंडीगढ़ का मैं जानता हूँ। क्योंकि बैकग्राउंड के अंदर जब मम्मी यहाँ काम संभाल रही थी तो मेरे को पूरे दिन टांग के रखते थे कि तू यहाँ जा, दो घंटे मेरी बात करा, फ़ोन पे मेरी बात कराई, ये काम ऐसे कराना है, मेरी अभी बात नहीं हो रही है उनसे तो तू सीधा कान पे फ़ोन लगा और ये बात मेरी करवा। कॉन्फिडेंस होता था उनको कि बच्चा जाके एक काम करेगा, एक ऑफिस का एम्प्लॉय काम करेगा, मैं इंटरेस्ट लेके करूँगा, और उस इंटरेस्ट से काम किया है अटेली के अंदर। तो जो anita yadav जी हैं वो आज के वो सिपाही हैं, वो फौजी होता है ना एक आदमी की, जहाँ मर्जी भेज दो वैसे ही कंडीशन में वैसे ही ढल जाते हैं। मैंने जो आज तक उनको एनालिसिस मेरा जो है कि मैं उनके साथ गांव में भी घूमा, मैं अभी पीछे उन्हीं का ही सारा चुनाव मैनेज कर रहा था, बिल्कुल behind the curtain. I am not a poster boy, मैं इजीली पोस्टर बॉय बन सकता था। बहुत पहले ही ऐसा प्रपोजल आ रहा था कि पोस्टर पे भाई साहब फोटो डालो, पोस्टर पे फोटो डालो, पर ये जो आज के दिन भाई दुष्यंत सिंह चौटाला और भाई दिग्विजय चौटाला ने और डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी ने आज मेरे को सम्मान दिया है और मेरी मदर श्रीमती anita yadav जी को जो सम्मान दिया है, मैं इसके लिए जीवन भर उनका आभारी रहूँगा।
आपने इतने चुनाव देखे हैं और साथ में आपने काम किया है अपनी मदर के साथ, बहुत कुछ आप बता रहे हैं कि मैंने सीखा है, तो आपके इस चुनाव में जीतने के बाद या जीत अभी जो मुख्य मुद्दे हैं वो क्या रहेंगे?
तो चुनाव एक ये, ये वही अगेन वही वाली बात है कि बहुत लंबे में विस्तार में भी जा सकता है और छोटे में भी। मैं संक्षिप्त रहूँगा, संक्षिप्त रहूँगा।
नहीं, आप थोड़ा थोड़ा संक्षिप्त में बताइए।
हमारे मुद्दे सबसे पहला तो मैं जो बेसिक मुद्दा, मुद्दा वो जो आदमी को चुभे, सबसे पहले तो चालान का। मेरी एक हरियाणा पुलिस के सिपाही से बात हुई, साथी है मेरा दोस्त है, उन्होंने भैया बोला कि आप भैया इक्कीस अक्टूबर तक रुक जाओ और इक्कीस अक्टूबर के बाद देखना अभी चालान बंद हो गया है, पिछले दस दिन से कोई चालान नहीं कट रहा है। खट्टर साहब जी का ऑर्डर आया हुआ कि भाई रुक जाओ थोड़े दिन, चुनाव जीत ले दो, चुनाव जीतने दो, उसके बाद करना जो तुमने करना है। पुलिसकर्मी नहीं माने या जो भी कोई ऑफेंस कर रहा है फिर भी उनका चालान कटा, जो गलत कर रहा है उसका तो चालान कटेगा, गुड़गांव में, यहाँ कनीना के अंदर, रेवाड़ी के अंदर, कहीं पे भी, महेंद्रगढ़ के अंदर कटेगा चालान। तो नहीं माने, दस गुना इन्होंने बढ़ा दी है कीमत, बाइक की कीमत है पाँच हज़ार, चालान हो रहा है तेईस हज़ार रुपये का एक आदमी के ऊपर। सोचो तो सही क्या बीतेगी। आप एक बार गांव में जाके तो देखो कितना रोष है युवाओं में, साइलेंट बैठे हैं, क्योंकि बीजेपी की जो नीतियाँ ये है कि जो उल्टा बोले इनके खिलाफ कार्रवाई चला दो, कुछ ना कुछ कार्रवाई करने के सारे तंत्र है, असला तंत्र है इनके पास। बिल्कुल मतलब ऐसे वाली राजनीति कर रहे हैं कि मेरे को तो समझ ही नहीं आता क्या कर रहे हैं। दूसरा मुद्दा है बेरोजगारी का।
आज के दिन उन्होंने बोला था दो करोड़ युवाओं को हम रोजगार देंगे, देंगे तो छोड़ो, ले लिए सारे वापस। और लेने के बाद इतने नुकरे हैं, हाँ भी नहीं भर रहे और अग्री भी नहीं कर रहे। जो डाटा है, जो जहाँ पे स्टेटिस्टिक्स जाता है कि किस विभाग में कितना पैसा गया, कितनी नौकरियाँ लगी, कितनी नौकरियाँ गई, कितने रिटायर हुए, कितनी पेंशन बनी, वो डाटा ही नहीं है इनके पास। वो बंद ही कर दिया। सांख्यिकी जो बोर्ड है वो बंद ही कर दिया है, उसमें डाटा ही कोई नहीं जा रहा है। दो करोड़ युवाओं को रोजगार देने का मोदी जी का प्रोमिस था, पंद्रह लाख देने का प्रोमिस था। टोक्यो को शंघाई बनाएंगे और क्या बनाएंगे, बनारस को टोक्यो बनाएंगे, बुलेट ट्रेन चलाएंगे। भाई साहब इतनी लाइन है ना हर एक पार्लियामेंट के अंदर, जहाँ जहाँ पे भी जोन जोन से एमपी के ऊपर एक परसेंट भी चलान हो रहा है, वो हो रहा है, अपना कोई भी कोर्ट केस है, सबसे पहले एक स्पेशल कमेटी गठित करेंगे जिसमें कि उन सारे लोगों को स्पेशल ट्रायल देके जेल में डालेंगे। आप उनकी बात करो ना जो वो हैं अभी हमारी जो लेडी इनकी आई हैं बन के सांसद, वो वहाँ पे जो अपने जो सिपाही शहीद हुए हैं उनके खिलाफ तो बोल रही हैं कि, कि ये देशद्रोही थे। योगी जी इनके क्या बोलते हैं, ऐसे इतने इनके तो डर रहे हैं जो चल रहे हैं। मीडिया है कंट्रोल में किया हुआ है हंड्रेड परसेंट। आप कोई भी चैनल उठा के देखिए नेशनल मीडिया का, आपको एकदम पता चल जाएगा। बात यहाँ चुनाव हो रही है हरियाणा की, महाराष्ट्र की, वहाँ चला रखा है हिंदुस्तान पाकिस्तान की। ऐसा भटका के रखो इनको, आंख बंद करके रखो, लाल मिर्च डाल के रखो कि मरते ना इतनी देर में टाइम निकल जाए। पहले चौकीदार थे, पहले चाय वाले थे, आगे देखो पता नहीं क्या बनेंगे। चौकीदारों को भी धोखा दिया, चाय वालों को भी धोखा दिया। मेरा एक दोस्त है, अगेन मैं फिर बोलूँगा, चाय की दुकान के ऊपर बोर्ड लगा रखा था, चार साल रहा बोर्ड, चेंज कर दिया भाई ने। मैं कहा भाई तू क्यों चेंज कर रहा है, तो सबसे बड़ा भक्त था, तेरे को क्या, तेरे पे क्या बीती। वो कहता भाई साहब इतनी दिन थोड़ी ना पागल बना सकते हैं, हम रोज़ टीवी देखते हैं, हमें पता नहीं चल रहा है क्या कि विपक्ष का क्या काम है और पक्ष का क्या काम है, और जो चौथा स्तंभ है आपका पिलर है डेमोक्रेसी का, कैसे पता चलेगा कि इंडिया में चल क्या रहा है। इंडिया को हिंदुस्तान बना दिया है, सेक्युलरिज्म को ख़त्म कर दिया है। बोलो तो उल्टी बातें करते हैं, हिपोक्रेसी इतनी लेवल की है, दीवार के अंदर छेद कर देंगे मार मार के और कहेंगे कि बड़े बेकार लोग हैं, दीवार के अंदर छेद कर दिया मार मार के। खुद करेंगे और फिर खुद बोलेंगे। मैं तो जो नोट करता हूँ तो मैं तो एकदम अचंभित हूँ कि ये कैसे पार्टी चल रही है और हिंदुस्तान की जनता, इंडिया की जनता, भारत की जनता कैसे बहकावे में आई हुई है और वो ढर्रे चल रहे हैं तो चल रहे हैं। मीडिया है, सोशल मीडिया, उसके अंदर चार सौ चार सौ इन्होंने फेक पेजेस बनाए हैं, उस पर टोटल प्रोपेगेंडा चला रखा है, टोटल बीजेपी के। हिंदुस्तान पाकिस्तान, आप अभी चैनल खोलो ऐसे लगेगा कल पाकिस्तान के साथ हमारी लड़ाई हो रही है और वो परमाणु बम गिरने वाले हैं। टोटल डिरेल कर रखा है, कहीं कोई टॉपिक आ जाए जवाब आज तक, जैसे मैं और आप इंटरव्यू दे रहे हैं, मोदी जी ने एक भी दिया हो बता दो, हंड्रेड परसेंट ऑर्केस्ट्रेटेड इंटरव्यूज हैं।
लिखे लिखाए सवाल आते हैं, लिखे लिखाए क्वेश्चन जवाब, एक परसेंट भी नहीं भचकने देते इधर उधर। पीएमओ से कौन भचकेगा इधर उधर? तो बेरोजगारी होगी और चलान का मुद्दा हो गया और भ्रष्टाचार ऐसा है कि आप जाओ तो सही है, आपका चलान कटेगा सीधा सीधा, कहेंगे भाई पाँच हज़ार का नहीं है आज चलान तेरी ट्राली का, सीधा सीधा है डेढ़ लाख, देख ले क्या करता है, सेटिंग कर ले। देखिए हमने भुगत रहे हैं, भुगत रहे हैं। अभी सारा जो तूड़ा आ रहा है बाजरे का वो कहाँ जा रहा है और कैसे खेड़ी काटी पे और इधर कनीना में जो लग रही है चौकियों पे जो नाकाबंदी हो रही है उस पर क्या चलता है सब पता है हमें। एक बार आने तो दो सरकार को आप। भाजपा ने तो गुमराह करके रखा हुआ है। खट्टर साहब उधर देखिए क्या पद है, क्या पद की गरिमा है, वो करे मैं तेरी नाड़ काट दूंगा पंडित जी को।
जी।
इस बात को हाईलाइट ही नहीं होने दे रहे। अब मुझे नहीं पता आप चलाएंगे नहीं चलाएंगे,
नहीं, वो हम तो जी जो आप बोलेंगे वो चलाएंगे, ऐसी कोई बात नहीं।
मेरे को तो ये पता है मीडिया आज के दिन टोटली सेंसर्ड है, बहुत प्रेशर है मीडिया पे। सरकारी तंत्र एक ऐसी चीज़ है जो हर कोई प्रेशर को, हर किसी आदमी को प्रेशर में ले आता है। जो इनके खिलाफ बोले उस पर प्रेशर बना दो, जो इनके पक्ष में थोड़ी बहुत भी इधर उधर, ये छोड़िए जो एंकर है उन्हीं को नहीं बख्श रहे। जो आपके नेशनल मीडिया के एंकर हैं उनके गलती से एक रिपोर्ट हो जाए, एक एडिट हो जाए, वो वहीं टांग देते हैं, उनको नौकरी से निकाल देते हैं। और जो एंकर कह रहे हैं हमें अपना धर्म तो निभाने दो जर्नलिज्म का, वो नौकरी से निकाल दिए, जान से मारने की धमकी और गाली गलोच और ऐसी ऐसी बातें जो आदमी सुन नहीं सकता। तो मुद्दे तो अनेक हैं। अगर मैं ग्राउंड लेवल के मुद्दे करूं तो मैं अटेली लेवल पे इतने मुद्दे हैं मेरे पास, पंचायत लेवल पे यूथ स्टेडियम से लेके किसान का लोन माफ़ करना है, और कनीना सिटी है जो हमारे वहाँ बाईपास चाहिए, डेली एक रिक्वायरमेंट है। जो अपना ये है ट्यूबवेल है उसका निःशुल्क करवाना उसको आज के दिन। जो और दूसरी बात मीटर हैं, जो आज के दिन ट्यूबवेलों पे मीटर लग रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं कि सिर्फ पाँच ये कंपनियाँ इन्हीं में से लो, छठी कंपनी का ना लो। सबके रेट ऐसे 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 हैं कि आप सुन के हैरान हो जाओगे। क्यों उन पांच ही कंपनियों के मीटर लो? या तो कोई सेटिंग कर रखी है या कुछ है, नहीं तो कंपनियां पहले भी मीटर आ रहे थे बिजली के लगते हुए। आप जाके पूछो तो सही ट्यूबवेल के मीटरों का क्या हाल है। आप किसान से एक छेड़ के देख लो, वो आपको बता देगा एक्चुअल कंडीशन क्या है।
चलिए मुद्दों की बात हुई, मैं अब जानना चाहूँगा नई पार्टी में आए हैं, नए कार्यकर्ता हैं, नए लोग हैं, तो कैसा क्या महसूस करते हैं और कैसा उनका सहयोग मिलता है?
भाई साहब सिर्फ मात्र अड़तालीस घंटे हुए हैं नॉमिनेशन भरे हुए, जो फ़र्क देखने को मिला रातों रात मैंने हमारे मेरे डॉक मेरे पिताजी ने सारा डॉक्यूमेंट्स करा जो नॉमिनेशन में लगता है। सुबह जब हम नॉमिनेशन भरने गए, जो युवा साथी मिले जो जेजेपी पार्टी के हैं, जननायक जनता पार्टी पे भाई दुष्यंत सिंह चौटाला की जो टीम है और जो अभी तक मेरे साथ है, और जो कह रहे हैं इक्कीस तारीख तक हम सोएंगे नहीं, आपको गाड़ी में ही सुलाएंगे और गाड़ी में ही नहलाएंगे और गाड़ी में ही खिलाएंगे, चलते रहो। सिर्फ दो से चार बजे तक का रात का सोने का आपका टाइम है, वहाँ सोना हो तो सो लेना, गाड़ी में कहीं पे भी या किसी भी अपने सपोर्टर के घर, कपड़े अपने साथ रखो, बिस्तरा बांध के चलो, अपनी सारी किट लेके चलो।
ये तो जोश है। मैं चुनाव नहीं लड़ रहा हूँ। अगर आप सोचो कि सम्राट यादव चुनाव लड़ रहा है, श्रीमती anita yadav जी चुनाव लड़ रहे हैं, मैं आपको हंड्रेड परसेंट आगाह कर देता हूँ कि एक कार्यकर्ताओं का चुनाव है। और जो लोग anita yadav जी के साथ जुड़े हुए हैं इनके दस साल के कार्यकाल से, एक एक गांव के अंदर एक एक बच्चा जानता है इनको, anita yadav की लाल गाड़ी जा रही, anita yadav वो जा रही, ये जा रही, तो वो आदमी सारे चुनाव लड़ रहे हैं। और जो उनकी अपमान हुआ है उन लोगों का कि एक लीडर जो ग्राउंड लेवल पे इतना स्ट्रांग है, जो हर जगह आ रहा है जा रहा है, कनेक्ट बना के रखा हुआ है, वो उसको आपने हटा के एक सेकंड में भचका के धोखे में रख के, इससे बढ़िया तो हमारे को पहले बताते ना, हम बताते फिर कैसे क्या होता है। जो धोखा देना, ये धोखा की कौन सी प्रवृत्ति आ गई है। तो जो यहाँ के अपने जेजेपी पार्टी के जो युवा हैं, मेरे को तो जोश की कोई कमी ही नहीं लग रही है। इतना मैनेजमेंट इतना तगड़ा है, IT cell जैसे मोदी साहब का है उतना तो मैं नहीं कहूँगा, बट जो एक रीजनल पार्टी का होना चाहिए उससे तो टेन टाइम्स ऊपर है, अनएक्सपेक्टेड टोटली और मैनेज्ड है। ये नहीं है गांव गैल दो दो तीन तीन प्रधान है। आप पन्ना प्रमुख की बात कर रहे, पहले से ही इनके पन्ना प्रमुख हमारे बने हुए हैं जेजेपी पार्टी के। तो एकदम ऐसे चुनाव लड़ रहे हैं जैसे हर एक आदमी अपने खुद के लिए चुनाव लड़ रहा है, कोई सम्राट के लिए नहीं लड़ रहा। मैं ना तो नेताओं वाली कोई बात करता, ना मेरे को पसंद। बहुत आसान है भाषण देना और वो ऐसे वैसे जैसे मोदी जी भूमिका ही बनाते रहते हैं पूरे दिन, मेरे को एक परसेंट नहीं समझ में आती वो भूमिका उनकी, जिस हिसाब से भाषण देते हैं। एक छोटी सी बात कि ये दिन है तो दिन है, कोई वो यूं बोल के चलेंगे सूर्य है और एक ये चंद्रमा है, सूर्य अपना काम कर रहा है और ये चंद्रमा अपना काम कर रहा है, ये दिन है। ये भूमिका बनाना मेरे को पसंद नहीं है। साफ सुथरी बात करो, तर्कसंगत बात करो, पॉइंट टू पॉइंट करो, उसमें मज़ा आता है। ये लंबी चौड़े भाषण देना ये मेरी स्टाइल भी नहीं है और ना मेरा पसंद ना मेरा टेस्ट। तो मेरे को यही साथी मिल गए वर्कर जो हमारे कार्यकर्ता है जेजेपी पार्टी के, तो मेरी तो इनके आगे बहुत अच्छी निभने वाली है मेरे को जो लगता है।
चुनाव जीतने के लिए क्या रणनीति रहेगी?
चुनाव जीतने के लिए रणनीति जो मेरा पर्सनल आकलन है वो तीन दिन में नहीं बनाई जाती। ये जब स्टार्ट होती है, जब आज चुनाव हो गया, अगले पाँच साल बाद चुनाव लड़ना है, तो जब काम स्टार्ट होता है, सरपंच किसी ने बनना होता है वो तीन साल पहले गांव के अंदर उसकी स्टाइल चेंज हो जाती है लड़के की या बाबा की। हर कहीं ताश खेलने वालों के साथ बैठता है, हर कहीं किसी को राम राम करके चलता है, कहीं किसी का बात बिना बात भी कोई काम होना उनके साथ जाता है कि मैं चलूँगा चल तेरे साथ तहसील बिजली का बिल भरने। वो उसकी सरपंची की तैयारी है। मैं एक पंचायत की बता रहा हूँ आपकी, और पंच की बताऊँगा तो घर गैल ढूंढता है मुद्दे की क्या है, इस घर से मैं क्या बात कर लूँ। तो जो विधायक का चुनाव है ये हमारे अटेली में एक सौ आठ गांव हैं और दो बड़े कस्बे हैं, अटेली और कनीना।
तो 108 गांव के अंदर एक ही बात कहलवाना यहाँ के लोगों से, बहुत से ऐसे लोग हैं जो 100% बीजेपी के कट्टर हैं, वो ये कहते थे कि अनीता यादव जी जैसी जो वो है तुम्हारी पार्टी की हवा नहीं है। मैं कुछ पिछले दिनों की बात कर रहा हूँ, तुम्हारी पार्टी की बिल्कुल हवा नहीं है और पार्टी तुम्हारी गर्क में जा रही है तुम्हारी सीनियर लीडरशिप करके। जैसे जैसे वो बयान देते हैं, कुछ भी उल जुलूल बातें बोल देते हैं बिना सोचे समझे, तुम्हारी पार्टी गर्क में जाई जा रही है। तो मेरे हिसाब से जो मेरा आकलन है, शॉर्ट करना चाहूँगा अगेन, बहुत अच्छा चुनाव जाएगा हमारा, बहुत ही बढ़िया रहेगा। रिजल्ट की वेट करो 21 तारीख की। और जो रणनीति थी वो 10 साल से चल रही है, वो 3 दिन के अंदर नहीं बनी है। अनीता यादव जी ने एक एक गली, एक एक नुक्कड़, एक एक अड्डा, कोई भी गांव का अड्डा ले लीजिए, भोजावास का, मोहनपुर का, झाड़ली का, सेलंग का, आपका नोताना का, बागोत का, उधर खेड़ी काटी में खेड़ी का, बिहाड़ी का, उधर हाईवे पे इस तरफ अपना खेड़ी ना, अपना गणियार चंदपुरा का और नावदी का, इधर सागरपुर का, इधर आपका बाछोद का, सुरानी का, इन अड्डों पे ऐसे बैठ के जाती है जैसे मैं और आप बात कर रहे हैं। अड्डों पे गांव के अंदर कहीं पे भी कोई भी ऐसी बात आ जाए जहाँ पे जाना चाहिए और एक, एक कैंडिडेट को, एक विधायक को होना चाहिए, वहाँ पे खड़ी रही हैं। जब जीती थी, जब हर एक पंचायत को निष्पक्ष पैसे दिए हैं ग्राम पंचायत के अंदर, सरपंच ने गोज से पैसे तो लगाने नहीं है, लगाने उसने गांव की जो टाइल बिछानी है एक एक, वो टाइल आई कहाँ से? वो टाइल इन्होंने हरियाणा सरकार से ला के धनराशि डाली है विलेज पंचायत के अंदर, अकाउंट के अंदर जो हमारा ग्राम पंचायत है, वो रणनीति वहाँ से चल रही है जो चुनाव लड़ने की आज की है, और इसीलिए इतना सपोर्ट मिल रहा है। और मैं 100% आश्वस्त हूँ कि जो हमारा यूथ है वो इतना आहत है कांग्रेस पार्टी से कि अनीता यादव के साथ ये किया तो किया क्यों, जो आदमी साथ नहीं था वो आ रहा है अब साथ। हर एक चीज़ में अच्छा ही है, कोई भी कुछ भी होता है अच्छे के लिए होता है, ये वो हुआ है हमारे साथ, तो कुछ ना कुछ अच्छा ही है। ऐसे मेरे को तो कांग्रेस पार्टी जब ऐसा डिसीजन ले सकती है तो ये आगे नहीं उभरेगी ये पार्टी यहाँ पे। ये एक क्षेत्रवाद में कहीं पार्टी बन जाए, ये कहीं की कहीं, पर ये यहाँ नहीं उभरने वाली जिस हिसाब से इन्होंने मैसेज दे दिया है।
एक उम्मीदवार के रूप में जनता से कैसा सहयोग मिल रहा है?
जो मैंने अभी आपको 10 साल का जुड़ाव बताया, मैं अभी तक 78 गांव 108 में से डोर टू डोर कर चुका हूँ। एस सी एस टी गुवाड़ी में डोर टू डोर किसी भी भाई से आप जाके पूछो कि सम्राट को जानता है, वो सीधा बोलेंगे हाँ भाई जानता हूँ, और मित्र भी और फ़ोन नंबर भी मिल जाएगा मेरा उसके पास। तो 10 में से एक नहीं तो दो वो आदमी मिलते थे जो विरोध करते थे अनीता यादव का। एक उनमें से ऐसा था जो दूसरी पार्टी से नाता रखता था, दूसरा ऐसा था जिसका कोई पर्सनल काम जाने अनजाने में गलती या बिना गलती से अनीता यादव से नहीं हो पाया, प्रयास करने के बाद भी वो आहत था, वो मिलता था, वो बता रहा था साफ कि भाई हम नहीं देंगे तेरे को वोट। मैं कहा आपका डिसीजन सर माथे, आपका ध्येय है जहाँ भी वोट दो, पर हमसे गलती और माफ़ करो और आगे हम कोशिश करेंगे। तो मैं ये आश्वस्त हूँ कि वोट अनीता यादव को नहीं पड़ेगा, वोट पड़ेगा उस लीडर को। ये कैंडिडेट का चुनाव बन गया अब यहाँ पे। बीजेपी के पास नया कैंडिडेट है जिनकी आप एक बार पूछो जाके रेपुटेशन क्या है उनके चार गांव में ही, चंदपुरा, गणियार, बाजार, सुजापुर, एक बार वहाँ जाके आप थोड़ा सा होमवर्क करो, ग्राउंड वर्क करो, आपको पता लगेगा। जो हमारे कांग्रेस से कैंडिडेट है उनका पूछो, जिन्होंने आज तक पंच का चुनाव भी नहीं लड़ा और वो कांग्रेस पार्टी से टिकट लेके आ रहे हैं। यहाँ पे हम चार चुनाव लड़के हरियाणा महिला कांग्रेस के अध्यक्ष बन के बैठे हैं। तो मेरे हिसाब से तो हम बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, मेरी जो पर्सनल कैलकुलेशन है। और बाकी वोटर है, भगवान है, डिसाइड करेंगे, जो भी रिजल्ट देंगे सर माथे है मेरे तो। आगे हम ऐसे ही जुड़े रहेंगे। अनीता यादव को यहाँ एक एक बच्चा बच्चा जानता है गली के अंदर, उनको, उनकी स्टाइल को, बुजुर्ग से लेके माता से लेके, जहाँ ढोलक बजाने की जगह है वहाँ ढोलक बैठा बजा के एंजॉय करते हैं, जहाँ छठी है वहाँ छठी की नाइट में जाते हैं। तो हमारा तो इस टाइप का जुड़ा हुआ है, ग्राउंड से जुड़े हुए हैं। हमारा वो सेवन स्टार पॉलिटिक्स वाला कोई सिस्टम नहीं है भाई साहब।
जी, लास्ट में जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
जनता से मैं ये अपील करना चाहूँगा कि जो आपकी वोट है, वोट की आप वैल्यू समझिए, वोट क्या है। वोट एक ऐसा अधिकार है जो बटन दबाते हैं, चाहे वो अंबानी जी दबाएं, चाहे वो एक गांव का गरीब मजदूर दबाए, उस चीज़ से कोई प्रभाव नहीं पड़ता कि वो वोट दबाई किसने। वो वोट को प्रभावित करने के आज के दिन टेक्नोलॉजी ऐसी ऐसी चल रही है कि कुछ भी आप किसी के सिस्टम दिमाग में जमा सकते हो, कोई भी बात। सम्राट यादव पे कोई भी आप क्लेम लगा सकते हो, दस एक जगह पे आप मीडिया के अंदर चला दो, सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ है जो आपको कोई भी बात जचा सकती है। तो जो ये वोट है सोच समझ के अपने मनोविज्ञान से डालने वाली चीज़ है। देश का भविष्य इस पर डिपेंडेड है। आज के दिन अर्थव्यवस्था कहाँ जा रही है उसका एक टॉपिक तक नहीं चल रहा है। वो जाके यूएन नेशन में कह रहे हैं बहुत अच्छा टॉपिक है। यूएन नेशन में अगर ये धारा तीन सौ सत्तर और ये वाली बात पर अडिग होते, बहुत बढ़िया डिसीजन लिया, पर आप उनके ह्यूमन राइट्स के बारे में तो बोल लो, जो आदमी वहाँ बंद होंगे उनके बारे में तो बोल लो। ये वोट जो अधिकार है ये इसीलिए दिया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, भारत के लोकतंत्र ने, कि आप इसको यूज़ करो और यूज़ करके उसको जिताओ जो आपका ख्याल रख रहा है, आपके साथ आ रहा है, आपके क्षेत्र में खड़ा है। आपको आज के दिन वोट है जो, इसका तो मतलब ही बदल दिया गया है। कैसे? पहले कहते थे कि ये कैंडिडेट को चुनो, ये पीएम साहब बनाएंगे प्राइम मिनिस्टर, कोलेजियम बन के। अब वो कोलेजियम चेंज करके ऐसा कर दिया है कि एमपी साहब, वो पीएम साहब कह रहे हैं कि भाई को खड़ा कर दिया, आप भाई को वोट नहीं दे रहे, आप सम्राट को वोट नहीं दे रहे, आप मुझे वोट दे रहे हो। अरे भाई साहब, जब एमपी साहब का कोई काम आएगा तो वो आएगा कौन वहाँ? मोदी जी आएंगे। मोदी जी को कोई पास लगने भी देगा? सिक्योरिटी इतनी भारी है, पीएमओ में रहता है कोई, क्या मतलब क्या है इस बात का? यहाँ पे आके अभी खट्टर जी कह के गए, जो वोट दे रहे हो आप अपने कैंडिडेट को, फिर नब्बे कैंडिडेट क्यों उतारे? सारे के सारे उतारो खट्टर जी को, एक ही आदमी लड़े चुनाव और उसी से सरकार बन जाए। क्या फिर मेजोरिटी की जरूरत और क्या फालतू की बातों की जरूरत? तो वोट है जो, उसको बहुत सोच समझ के दिमाग से पूरी नब्बे की नब्बे विधानसभाओं पे उस कैंडिडेट को दीजिए जिसने काम किया है, जो ग्राउंड पे एक्टिव रहा है, जो लोगों के साथ जुड़ा रहा है, जो लोगों की भावनाओं को समझ पाया है, उन कैंडिडेट्स में भी जो बेस्ट कैंडिडेट है एक, उनमें भी कमी मिलेगी पक्का आपको एक ना एक, पर पांचों उंगलियां हैं बराबर नहीं है, ये सबसे बड़ी है, ये सबसे छोटी है, भगवान ने ऐसा बनाया है। आप आकलन कीजिए बढ़िया क्या है और बुरा क्या है और आपके हक में क्या है, और अपना वोट है उसको सही जगह डालिए और भविष्य जो आपके हरियाणा सरकार का है, हरियाणा का प्रदेश का है, उसको उज्जवल बनाइए। लाइटली लोगे वोट को तो, तो जैसे अभी सिस्टम चल रहा है ऐसे ही चलता रहेगा। सोच समझ के मैं आप सबसे ये प्रार्थना करता हूँ कि वोट वहाँ डालिए जो कैंडिडेट आपके बीच में रहा हो पूरे नब्बे की नब्बे विधानसभाओं में, और आपके मान सम्मान और आपके दुख सुख की घड़ी में आपके साथ भागीदार हो।
अंत में मैं चलते चलते आपसे पूछना चाहूँगा कि जेजेपी हमेशा देवीलाल का गुणगान करती है, उनके विचारों की मर्यादा को आगे बढ़ाते हुए चल रही है, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
जननायक ताऊ देवीलाल जी, उन्होंने एक ही बात कही थी जो मैं आखिरी में अंत करने से पहले कहूँगा कि जो लोक राज है वो लोक लाज से चलता है। तो इसके अंदर सारी बातें आ गई। तो लोकराज और लोकलाज की आप दो शब्द हैं, इन दोनों को कनेक्ट करके देखिए, आपको उत्तर मिल जाएगा।
अभी आपने देखा जेजेपी के अटेली के प्रत्याशी सम्राट यादव, उनका इंटरव्यू। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ऐसी ही और दूसरी इंटरव्यूज़ और दूसरी ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए देखते रहिएगा haryana update और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको कहीं भी सहमति हो आपकी कि कौन जीत पाएगा, क्या सम्राट यादव ने ये बात जो कही है वो सही थी, तो आप कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर रखिएगा और बताइएगा कि कौन जीत पाएगा अटेली विधानसभा को।